बाजार वाले चाहे जितनी भी वेराइटीज़ के हम आइसक्रीम क्यों ना खा लें, मलाई वाली देसी कुल्फ़ी की बात ही निराली होती है, है कि नहीं दोस्तों? हम में से अधिकतर लोगों को ये वाली कुल्फ़ी हमें बचपन की याद दिलाती है। तो चलिए इसे बनाते हैं।
नमस्कार, मैं Archana Sinha और स्वागत करती हूँ आपका Kitchen Mein. तो बनाना शुरू करें।
कुल्फ़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा दूध। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई रखा है गैस पर और इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे। पानी हम इसलिए डालते हैं ताकि दूध जो है वो तले में लगे नहीं। यहाँ पे मैं दूध ले रही हूँ, ये उबाला हुआ दूध है और मैंने इसे फ्रिज में रखा था। दूध को मैं मलाई के साथ ही इसमें ऐड करूँगी। ये एक लीटर दूध है, लेकिन मैं आधे लीटर दूध का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। मैं आधे लीटर दूध से ही यहाँ पे कुल्फ़ी बनाऊँगी। अब गैस को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे रखेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। इसे बीच-बीच में हम चलाते भी रहेंगे जिससे कि उबल करके बाहर ना गिरे। हो सके तो आप बड़े बर्तन का इस्तेमाल कीजिएगा जिससे कि उबल करके दूध नीचे ना गिरे, क्योंकि जैसे जैसे ये थिक होगा तो इसमें उबाल ज़्यादा आएगा और इससे गिरने का डर भी रहता है। और यहाँ पे देखिए एक उबाल आ चुका है दूध में। मैं इसे साइड से इस तरह से देखिए स्क्रैप करते हुए इसका जो भी मलाई है वो मैं बीच में लेती जाऊंगी। और इस तरह से उबालते हुए हम दूध को इतना गाढ़ा करेंगे कि जो क्वांटिटी है उसकी आधी रह जाए। और यहाँ पे देखिए मैंने पाँच से सात मिनट इसे उबाला है और यहाँ पे दूध आप देख रहे हैं बिल्कुल आधा रह चुका है और ये कितनी मलाई जैसा आपको दिख भी रहा होगा, ये गाढ़ा हो चुका है। और यहाँ पे मैं इसमें थोड़ा सा और इसे थिक बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच ताज़ा खोया यानी कि Maawa. आप यहाँ पे मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी इसमें मलाई जैसा टेक्सचर आ जाएगा। अब लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकाते हुए थोड़ा सा मिक्स हो जाने देंगे। एक से दो मिनट में ये अच्छी तरह से मिक्स भी हो जाएगा और ये गाढ़ा भी हो जाएगा। और यहाँ पे कंसिस्टेंसी देखिए दोस्तों, कितना गाढ़ा मलाईदार ये कुल्फ़ी का बैटर हमारा तैयार हो गया है। कलर भी इसका देख रहे हैं कितना सुंदर निखर के आया है। तो इस स्टेज पे आप इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे Stevia डाल रही हूँ। इससे क्या होगा कि आसानी से हर कोई खा सकेगा, कैलोरी कॉन्शियस भी, डायबिटिक पेशेंट भी और सब लोग भी खा सकेंगे। इसमें मैंने थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डाला है फ्लेवर के लिए। और अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी मैं। और अब मैं करूँगी गैस को बंद। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रखेंगे थोड़ी देर के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे जमाएंगे।
और यहाँ पे मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड करूँगी। तो मैंने थोड़े से काजू, बादाम और पिस्ता ले रखे हैं, इन्हें मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। ये आप कम या ज़्यादा अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा भी डालने की ज़रूरत नहीं है, पर थोड़ा सा क्रंची टेस्ट इसमें अच्छा लगता है। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लीजिए। आप Stevia की जगह पे चीनी इसमें अपनी पसंद के अनुसार जैसी मिठास आपको पसंद है इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ये देखिए थोड़ी ही देर में ये बिल्कुल ठंडी हो गई है, रूम टेम्परेचर पे आ गई है और ये कितनी गाढ़ी हो गई है आपको दिख रहा होगा। अब इसे हम जमाने के लिए रखेंगे फ्रिज में। तो इसके लिए मैं यहाँ पे दो स्टील के छोटे-छोटे से मेरे पास डब्बे थे, मैं उसमें जमा रही हूँ। आप चाहें तो इसे मोल्ड में भी जमा सकते हैं या फिर चाय पीने वाला जो कप होगा आप उसमें भी जमा सकते हो। किसी भी तरह से जमा लीजिए, बस ख्याल ये रखना है कि इसे अच्छी तरह से कवर करना है। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों से मैं गुजारिश करूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दिया कीजिए। फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो ज़रूर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये देखिए मैंने इसे दोनों डब्बों में भर लिया है। अब मैं इन डब्बों को अच्छी तरह से कवर करूँगी। यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैं ऊपर से भी इसमें स्प्रिंकल कर रही हूँ, देखने में अच्छा लगता है थोड़ा। और चलिए अब इसे कवर कर लिया जाए। इसके लिए मैं क्या करूँगी कि इसके ढक्कन को लगाने से पहले थोड़ा सा इसमें एल्यूमिनियम फॉयल या फिर कागज़ जो भी आपको मिले उससे इसे थोड़ा सा कवर कीजिएगा। उससे क्या होगा कि आइस की बिल्कुल भी मात्रा इसमें अंदर नहीं जाएगी, क्योंकि ढक्कन अगर थोड़ा सा भी लूज होगा तो इसमें आइस की मात्रा जाने की गुंजाइश रहेगी। इसलिए मैं इसको फॉयल से कवर करके उसके बाद इसमें ढक्कन मैं लगा रही हूँ। आप भी अगर कप में जमा रहे हों तो उसमें भी इसी तरह से एल्युमिनियम फॉयल से कवर कर लीजिएगा और उसे एक रबर बैंड से अच्छी तरह से फिट कर लीजिएगा। और चलिए अब इसे हम फ्रीज़र में रख देते हैं। सात आठ घंटे के लिए इसे आप फ्रीज़र में रखिएगा ताकि ये अच्छी तरह से जम जाए और सात आठ घंटे के बाद फिर हम इसे इस्तेमाल करेंगे, यानी कि एंजॉय करेंगे। तो चलिए सात से आठ घंटे हो गए हैं और मैंने इसे फ्रीज़र से निकाल लिया है। और ये देखिए, चलिए इसे चेक करते हैं और इसे डीमोल्ड करते हैं। ढक्कन और फॉयल को सबसे पहले हम हटा देंगे और ये देखिए, लग रही है ना लाजवाब, बहुत अच्छी तरह से सेट हुआ है।
वैसे तो ये थोड़ी देर में ही ऐसे ही डिमोल्ड हो जाएगा, लेकिन मैं इसे थोड़ी देर के लिए पानी में रख दूंगी। पानी में रखने से क्या होगा कि ये जल्दी से डिमोल्ड हो जाएगा। तो थोड़ी देर के लिए आप इसे इस तरह से पानी में डुबो करके रख दीजिए। उसके बाद हम इसे डिमोल्ड करेंगे। इसके लिए हम क्या करेंगे कि सबसे पहले चाकू की सहायता से चारों सिरों को, ये देखिए इस तरह से, पहले इसे इस तरह से कर लेंगे और उसके बाद बीच में इस तरह से चाकू को हम प्रेस करेंगे और इसकी सहायता से हम इसे बाहर निकाल लेंगे। और ये देखिए दोस्तों, क्या मज़ेदार हमारी कुल्फ़ी जम कर के तैयार हो गई है, है ना। क्यों बाज़ार से ख़रीदना, घर पे ही फटाफट से बनाइए और एंजॉय कीजिए। इसे अपने मन चाहे टुकड़ों में कट कीजिए, जैसी आपको इच्छा हो, या आप इसे रोल कट कीजिए या छोटे-छोटे पीसेस में। थोड़ा सा ऊपर से गार्निश कर लीजिए ड्राई फ्रूट्स के साथ और इसे एंजॉय कीजिए। बहुत ज़्यादा लाजवाब बनी है दोस्तों, तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, बिल्कुल भी बर्फ़ इसमें नहीं है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। यकीन है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर हाँ तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसे लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है दोस्तों। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और रेसिपी के साथ इसी Kitchen Mein. धन्यवाद।